आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हलो फ्रेंड्स, सो मारा कोश्चेन है थ्री फार्मर्स हेब 165 kg, 190 kg and 210 kg of wheat respectively find the maximum capacity of a bag such that the quantity of wheat can be packed in exact number of bags तहमें यहापे exact number of bags में बताने की कितने capacity का हमें जो quantity यह बेग मिलेगा जिसको हम यह सबको हम pack कर सकते हैं तो यहाँ पर यह बताने तो हम इसके लिए हम क्या करेंगे कि यह जो हमें यहाँ पर दिया है 165 kg, 190 kg and 210 kg इसका हम सबसे पले तो यह HCF निकालेंगे और जो HCF आएगा वह हो जाएगा इसका maximum capacity of a bag ठीक है तो हम इसका HCF निकालेंगे तो हमारे पास पहला है 165 kg तो इसको हम क्या करते हैं factorize करते हैं तो factorize करेंगे तो 165 को factorize करेंगे तो यह हो जाएगा 190 को हमने factorize कर दिया अब हम 210 kg को कर जाते हैं तो यह करेंगे तो 2 into 3 into 5 हो जाएगा फिर 7 हो जाएगा तो यह हो गया इसका factorization अब हम HCF निकालेंगे तो HCF यहनी कि highest common factor तो यहाँ पर common यहाँ पर देखेंगे कि क्या है तो common यहाँ पर क्या है इसमें 5 है इसमें 5 है और इसमें भी 5 है ठीक है तीनों में common देखना है तो यहाँ पर तीनों में क्या 5 common है तो HCF इसका 5 आ जाएगा यहाँ पर टू यहाँ पर है यहाँ पर लेकिन यहाँ पर नहीं है थिरी यहाँ पर है यहाँ पर लेकिन यहाँ पर नहीं है इसलिए टू भी नहीं आएगा थ्री भी नहीं आएगा तीनों में कमना ना चीए तो तीनों में कमना है फाइब कमना है इसलिए इसका क्या जाएग का 5 ठीकश है तो अब हम एंसर ओझाएगा मेकशिममम कपार इस लो यह ओगा इसके एंसर ओप्शन में स्वेख धी में 5 केजिज ओप और यहां पे यहां पग तेंक यू